भारत को आज़ाद हुए 75 साल हो चुके हैं। इस 75 सालों में भारत ने कई प्रकार की चुनौतियों का सामना किया, जैसे कभी आर्थिक तंगी हो, कभी दंगे हो, कभी भूखमरी तो कभी महामारी जैसी चुनौतियों के बावजूद भी आज भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है और एक प्रमुख विकासशील देश के रूप में उभरा है। इसका सीधा श्रेय हमारे नेतृत्व को जाता है। इस नेतृत्व में शामिल राष्ट्रपति के बारे में आज हम जानेंगे। जी हाँ दोस्तों, राष्ट्रपति क्या होते हैं और राष्ट्रपति को क्या Salary मिलती है और इन्हें किस प्रकार की सुविधाएं प्रदान की गई है, इसी टॉपिक पर आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं। राष्ट्रपति की बात करें तो भारत का राष्ट्रपति देश का प्रथम नागरिक होता है। भारतीय राष्ट्रपति सशस्त्र बलों के कमांडर इन चीफ होते हैं, जिसमें थल सेना, वायु सेना और जल सेना शामिल है। तीनों ही सेनाओं के प्रमुख राष्ट्रपति जी होते हैं। राष्ट्रपति का चुनाव निर्वाचक मंडल के द्वारा आयोजित किया जाता है, जिसमें लोकसभा के सदस्य, राज्यसभा के सदस्य, इनके साथ में प्रदेश की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य के द्वारा इनका चुनाव किया जाता है और इन्हीं के द्वारा चुन करके भारत के राष्ट्रपति बनते हैं। भारतीय राष्ट्रपति की Salary की बात करें तो इनको Salary के रूप में पर मंथ पाँच लाख रुपए मिलता है। जी हाँ दोस्तों, पर मंथ जो है इनको पाँच लाख रुपए की Salary मिलती है, वो भी टैक्स फ्री। इनके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई टैक्स नहीं लगता। भारत के राष्ट्रपति दिल्ली में स्थित राष्ट्रपति भवन में रहते हैं। यह राष्ट्रपति भवन दो लाख स्क्वायर फीट में फैला हुआ है, जिसमें 340 कमरे हैं। यहाँ पर 200 से ज़्यादा स्टाफ काम करते हैं। यहाँ पर काम करने वाले स्टाफ पर लगभग साढ़े बाईस मिलियन का खर्चा प्रति वर्ष आता है। राष्ट्रपति को सुविधाएं की बात करें तो इनको जीवन भर मेडिकल और घर की सुविधा फ्री मिलती है। अगर हम सेफ्टी की बात करें तो भारत के राष्ट्रपति custom built black Mercedes S six hundred Pullman guard से चलते हैं। इनके साथ में जो है 25 गाड़ियां भी होती है। राष्ट्रपति को एक लंबी गाड़ी लिमोजिन भी मिलती है। राष्ट्रपति को अपनी सेफ्टी में लगभग छियासी प्रेसिडेंशियल बॉडीगार्ड मिलते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस प्रकार से हमारे देश के राष्ट्रपति रहते हैं। इनके अलावा हमारे देश के राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। अब बात कर लेते हैं कि राष्ट्रपति को आखिर रिटायरमेंट के बाद कौन-कौन सी सुविधाएं मिलती है। तो रिटायरमेंट के बाद भारत के राष्ट्रपति को डेढ़ लाख रुपए पर मंथ के हिसाब से पेंशन के रूप में मिलते हैं। 1.5 लैक्स के अलावा इनको साठ हज़ार रुपये पर मंथ स्टाफ पर खर्च करने के लिए दिए जाते हैं, यानी कि जो स्टाफ इनके साथ रहते हैं उनके ऊपर ये साठ हज़ार रुपये महीना तक खर्च कर सकते हैं।
इसके अलावा जीवन भर राष्ट्रपति को एक प्रकार का बंगला मुफ्त मिलता है। जी हाँ दोस्तों, लाइफ टाइम के लिए इनके पास एक बंगला मिलता है, जो कि इनको भारत के किसी भी राज्य में बना करके दिया जा सकता है या अगर पहले से बना है तो इनको मिल जाता है। इसके अलावा दो मुफ्त लैंडलाइन की सुविधा मिलती है और एक मोबाइल फ़ोन की सुविधा मिलती है। ये मोबाइल फ़ोन के लिए भी खर्चा मिलता है, यानी कि ये भी जो है इनके लिए फ्री होता है। इसके अलावा ट्रेन में और हवाई जहाज़ की यात्रा में एक व्यक्ति के साथ ये लाइफ टाइम फ्री में यात्रा कर सकते हैं। इसके अलावा दिल्ली पुलिस की सिक्योरिटी और दो सेक्रेटरी की सुविधा लाइफ टाइम के लिए मिलती है, जब तक हमारे राष्ट्रपति जी रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, राष्ट्रपति को इस प्रकार की सुविधाएं मिलती हैं हमारे देश में। राष्ट्रपति भारत का प्रथम नागरिक होता है और इन प्रकार की सुविधाएं भारत के राष्ट्रपति को दी जाती है। तो दोस्तों ये रही राष्ट्रपति के बारे में कुछ जानकारी। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके अलावा वीडियो अच्छा लगा तो इसी प्रकार से वीडियो को देखने के लिए हमारे इस Channel को Subscribe जरूर करें। Thank you friend, thanks for watching this video.